एनसाइटी निखारता है आपकी प्रतिभाकों एनसाइटी ए प्लेस तु इमेजन, इन्वेंट और इंस्पायर एनसाइटी अमहारा भीटा पटना आजकल हत्या करके शौक को छिपाने के लिए हत्यारों द्वारा अलग-लग हत्कंडे अपनाय जा रहे हैं ताकि हत्या करने वाले व्यक्ति की पहचान नहीं हो पाए शौक को छुपाने के लिए नएनी तक्नीकों का जुगाड कर रहे हैं यह ताजा मामला कहलगाओं अनमंडल के सनहौला थाना छेतर के श्रिचक गाओं से लगबग एक किलोमेटर दूर अस्थेत बहियार में जगरू यादों के खेत के ताड के पेड के उपर बांदा हुआ चालिस वर्षिय अग्याद शौ बरामत किया गया काफी दुरगन आने के बाद ग्रामिनों को ताड के गाच के उपर शौ होने की भनक लगी जिसके बाद स्थानिय पुलिस को सूचना दी गई उसके बाद मौके पर पहुची पुलिस ने स्थानिय लोगों की मदग से 40 फिट उपर पेड से शौ को नीचे उतारा साथ ही एक धारदार तलवार भी पेड के उपर से ब्रामद हुआ शौ को देखने से ऐसा प्रतीत हो रहा है कि इसकी हत्या लगवक पांच दिन पुर भी होगी और लाज को छुपाने के लिए ताड गाच के 40 फिट उपर गमची से बान दिया गया है शौ को देखने से पहचान में नहीं आ रहा है बिलकुल सड़ गल गया है इस घटना की सूचना मिलते ही स्रेचक गाउं के आसपास की महिला एवं पुरोश की हुजूम निकल गई लोगों ने अपनी दवी जुबान से कह रहे हैं कि इसकी हत्या कर ताड गाच के उपर बान दिया है वह इस मामले में सनहुला थाना प्रभारी बिजिस कुमार ने बताया कि बहियार में मवेशी चरा रहे बच्चों ने पहले शौ को देखा उसके बाद गरामीनों को सूचना दी सूचना के बाद सनहुला पुलिस ने अपने दलबल के साथ गटना स्तल पर पहुँच कर इस मामले की च्छानबीर में जुट गई है एब हम शौ को अपने कबजे में लेकर पोस्ट मार्डम के लिए भागल पूर भेज दिया है क्या आप जानते हैं कि घर बैठे आप अपनी स्वास समस्याओं का सॉलूशन पा सकते हैं सौच क्यार मुबाइल आप के द्वारा अधिक जानकारी के लिए आप संपर कर सकते हैं हमारे फोन नंबर से 9472-98111 9472-982222 सौच क्यार आप सौलुशन आप यूर सिंगर टिप्स